ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र बताए गए हैं, जिसमें पुष्य नक्षत्रों का राजा माना जाता है। इस नक्षत्र में की गई खरीदी स्थायी समृद्धि प्रदान करती है। पुष्य नक्षत्र संयोग दीपावली से ठीक सप्ताह भर पहले यानी शनिवार 4 नवंबर और रविवार 5 नवंबर को पुष्य नक्षत्र का दुर्लभ संयोग बन रहा है। दुर्लभ इसलिए क्योंकि दोनों दिन आठ शुभ योग हैं। शनि और रविपुष्य के साथ अष्ट महायोग का ऐसा दुर्लभ संयोग पिछले 400 साल में नहीं बना। दीपावली से पहले शुभ कामों की शुरुआत के लिए ये दो दिन बेहद शुभ और महत्वपूर्ण रहेंगे। ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अनीश व्यास ने बताया कि आगामी 4 और 5 नवंबर त्योहारी सीजन में ऐसे दो दिन होंगे जब 16 शुभ संयोग बनेंगे। खरीदारी और निवेश के लिए शुभ दिन चार माइनस पाँच नवंबर को आठ आठ शुभ संयोग रहेंगे। ऐसा 400 साल बाद हो रहा है। 4 नवंबर को पुष्य नक्षत्र के साथ शंख, लक्ष्मी, शश, हर्ष, सरल, साध्य, मित्र और गजकेसरी योग रहेंगे। इन शुभ योगों के साथ ही पुष्य नक्षत्र का स्वामी शनि अपनी ही राशि में रहेगा। इन शुभ संयोग में की गई खरीदारी और प्रॉपर्टी में निवेश लंबे समय तक फायदा देगा। शनिवार को सुबह तकरीबन आठ बजे से पुष्य नक्षत्र शुरू होगा, जो रविवार को सुबह दस बजे तक रहेगा। इस कारण शनि और रवि पुष्य के दो महामुहूर्त में किए काम लाभदायक, स्थायी और शुभ फलदायी रहेंगे। इन दोनों दिन रियल एस्टेट में निवेश, नए कामों की शुरुआत, वाहन, ज्वेलरी, कपड़े और अन्य चीज़ों की खरीदारी का अक्षय लाभ मिलेगा। घरेलू और ऑफिस में इस्तेमाल की चीज़ें खरीदना भी शुभकारी रहेगा। खरीदारी का महामुहूर्त। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि दीपावली की खरीदारी शुभ मुहूर्त से शुरू की जाती है। इसमें भी पुष्य नक्षत्र विशेष माना गया है। इस बार दीपावली से पहले चार व पाँच नवंबर को दो दिन खरीदी के महामुहूर्त पुष्य नक्षत्र का संयोग बन रहा है। दोनों ही दिन नए कार्य की शुरुआत, भूमि, भवन, वाहन, सोने चांदी के आभूषण, बही खाते आदि की खरीदी के लिए सर्वश्रेष्ठ है। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र का विशेष महत्व है। 27 नक्षत्र में पुष्य नक्षत्रों का राजा माना जाता है। इस नक्षत्र में की गई खरीदी स्थायी समृद्धि प्रदान करती है। पुष्य नक्षत्र में सोने का खरीदना विशेष शुभ माना जाता है। यह ऐसा नक्षत्र है अगर इसमें भूमि, भवन के रूप में स्थायी संपत्ति खरीदी जाए तो स्थायी सुख का कारक होती है। नया व्यवसाय शुरू करने से उत्तरोत्तर प्रगति होती है। इस दिन बही खाते, धार्मिक पुस्तकें, सोने, चांदी, तांबे, स्फटिक आदि से निर्मित मूर्तियां, यंत्र, सिक्के आदि खरीदना भी शुभ माना जाता है। इस विशेष योग संयोग में गहने, नई प्रॉपर्टी की खरीद या फ्लैट बुक कराना फायदेमंद रहेगा। साथ ही नए कामों की शुरुआत करना भी सफलतादायक रहेगा। खरीदारी का लंबे समय तक फायदा। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि शनिवार 4 नवंबर को पुष्य नक्षत्र के साथ शंख, लक्ष्मी, शश, हर्ष, सरल, साध्य, मित्र और गजकेसरी योग रहेंगे। इन शुभ योगों के साथ ही पुष्य नक्षत्र का स्वामी शनि अपनी ही राशि में रहेगा। इन शुभ संयोग में की गई खरीदारी और प्रॉपर्टी में निवेश लंबे समय तक फायदा देगा। निवेश के लिए बेहद शुभ। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि रविवार 5 नवंबर को पुष्य नक्षत्र के साथ सर्वार्थ सिद्धि, शुभ, श्रीवत्स, अमला, वाशी, सरल और गजकेसरी योग बनेंगे, जिससे निवेश, लेन देन और नई शुरुआत के लिए ये दिन शुभ रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।